नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है study for exams में। दोस्तों, UPPSC prelims 2023 के लिए हम लोग topic wise current affairs series शुरू किए हैं और आज का जो टॉपिक है हमारा index है। इसमें हम लोग जानेंगे कि सूचकांक को किसके, किसने, किस संस्था ने जारी किया है, उसमें पहले स्थान पर कौन है, अंतिम स्थान पर कौन है और भारत की स्थिति क्या है। इन सभी को हम लोग इस वीडियो में डिटेल में कवर करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मैं बताना चाहता हूँ, UPSC RO, BO, UPPSC prelims सहित हमारे कई पेड ग्रुप चल रहे हैं। अगर आप इन पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर कॉल कर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए हम लोग वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहला जो सूचकांक है विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022, इसे जारी किया है वह रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स ने इसे जारी किया है और इसमें जो है प्रथम स्थान पर नॉर्वे रहा है। और बात करते हैं भारत की ranking को, तो भारत जो है वह 150वें स्थान पर रहा है, जो काफ़ी बुरा है। और यह जो ranking जारी की गई थी इसमें टोटल 180 देशों का 180 देशों की ranking जारी की गई थी और यह विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक का 20वां संस्करण जारी किया गया है 2022 में। इसे रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स ने जारी किया है। नॉर्वे पहले स्थान पर और भारत की ranking है वह 150वीं ranking है। अगला जो सूचकांक है वैश्विक शांति सूचकांक 2022, इसे institute for economic and peace ने जारी किया है और इसमें प्रथम स्थान पर आइसलैंड का है और भारत की जो ranking है वह 135वीं भारत की ranking है और इसमें टोटल एक देशों की ranking जारी की गई थी और यह इसका सोलहवां संस्करण जारी किया गया है वैश्विक शांति सूचकांक 2022 को। अगला जो सूचकांक है लोकतंत्र सूचकांक 2021, इसे इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट ने जारी किया है और इसमें प्रथम स्थान पर नॉर्वे रहा है और भारत की जो ranking इसमें है वह छियालीसवें स्थान पर भारत रहा है। टोटल एक सौ पैंसठ देशों की ranking जारी की गई है लोकतंत्र सूचकांक 2021 में और इसे पहली बार वर्ष 2006 में जारी किया गया है लोकतंत्र सूचकांक को। अगला सूचकांक है भ्रष्टाचार और धारणा सूचकांक 2021, इसमें जो है प्रथम स्थान पर संयुक्त रूप से न्यूजीलैंड, फिनलैंड और डेनमार्क जो है संयुक्त रूप से प्रथम स्थान पर हैं। इसे ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने जारी किया है। भ्रष्टाचार और धारणा सूचकांक 2021 में भारत का जो स्थान है वो आपका 85 है, पचासीवां स्थान है भारत का भ्रष्टाचार और धारणा सूचकांक 2021 में।
यहाँ से आपको परीक्षा में एक से दो प्रश्न जरूर देखने को मिलेंगे, तो इसलिए आप लोग इसे जरूर नोट करते चलिएगा। संयुक्त राष्ट्र मानव विकास सूचकांक 2021 की जो रिपोर्ट है, यह संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम, जिसे हम लोग यूएनडीपी के नाम से जानते हैं, और इसे पहली बार वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में यह ranking जारी की गई थी और इसमें प्रथम स्थान पर स्विट्जरलैंड है। बात करते हैं भारत की, तो भारत का जो इसमें स्थान है वो काफ़ी ख़राब है, वह एक सौ बत्तीसवां स्थान है संयुक्त राष्ट्र मानव विकास सूचकांक 2021 में। भारत की ranking 132 है और इसे वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे से जारी किया जा रहा है। अगला सूचकांक है विश्व खुशहाली सूचकांक 2023। विश्व खुशहाली सूचकांक 2023 को सतत विकास समाधान नेटवर्क ने जारी किया है और इसमें जो पहला स्थान प्रदान किया गया है वह फिनलैंड को पहला स्थान प्रदान किया गया है। फिनलैंड जो है लगातार कई सालों से जो है पहले स्थान पर रहा है। बात करते हैं भारत की, तो इस रैंक में जो भारत का स्थान दिया गया है वह आपको एक सौ छब्बीसवां स्थान भारत को प्रदान किया गया है और टोटल जो है एक सौ सत्ताईस देशों के एक सौ सैंतीस देशों की ranking भारत का जो स्थान है वह एक सौ छब्बीसवां दिया गया है। पिछली बार भारत की जो रैंक थी वो टोटल 150 देशों में एक सौ छत्तीसवीं रैंक जो है वो भारत को दिया गया था और 2023 में भारत की जो रैंक है वह 126 है, पहले स्थान पर फिनलैंड है। वैश्विक लैंगिक अंतर सूचकांक ग्लोबल जेंडर गैप 2022 की ranking world economic forum ने जारी किया है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने जो है वैश्विक लैंगिक सूचकांक अंतर सूचकांक को जारी किया है। इसमें प्रथम स्थान पर आइसलैंड है और भारत की ranking बात की जाए तो भारत का जो स्थान है वह एक सौ पैंतीसवां स्थान है वैश्विक लैंगिक अंतर सूचकांक में, और इसमें जो है अंतिम पायदान पर अफगानिस्तान है। अफगानिस्तान जो है अंतिम पायदान पर है। अगला जो आपका है आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2022, इसे the foundation heritage ने जारी किया है और इस सूचकांक में सिंगापुर जो है वह पहले स्थान पर है। बात करते हैं भारत की, तो आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में भारत की जो ranking है वह आपकी एक सौ इकतीसवीं स्थान पर जो है वह भारत है और इसमें टोटल 177 देशों की ranking जारी की गई थी आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में। पहले स्थान पर सिंगापुर है और भारत वह आपका एक सौ इकतीस नंबर पर है। हेनले पासपोर्ट index 2023 जो जनवरी माह में जारी किया गया है उसमें पहले स्थान पर जापान है और भारत की ranking बात की जाए तो वो भारत पचासवें स्थान पर है और इसे हेनले एंड पार्टनर्स ने जो है जारी किया है। इस index को हेनले पासपोर्ट index 2023 में जापान पहले स्थान पर है और भारत का जो स्थान है वो पचासीवां स्थान है। और भारत के जो भारत के जो नागरिक हैं वह टोटल विश्व के कुल उनसठ देशों में जो है बिना वीज़ा के जो है यात्रा कर सकते हैं हेनले पासपोर्ट index के अनुसार। अगला जो सूचकांक है अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2022, इसे यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने जारी किया है और इसमें प्रथम स्थान दिया है अमेरिका को। भारत को जो स्थान प्रदान किया इसने वो 43 रैंक भारत को दिया है अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक में। और इसमें टोटल जो है 55 देशों की ranking जारी की गई थी और तिरालीसवां स्थान भारत को दिया गया है। अगला सूचकांक है सतत विकास सूचकांक 2021, इसे सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशन नेटवर्क, जिसे हम लोग एस डी एस एन के नाम से जानते हैं, इसने जारी किया है और इसमें प्रथम स्थान पर फिनलैंड को दिया है और भारत की जो ranking है वह एक सौ बीसवें स्थान भारत को दिया गया है। एशिया पावर index 2021, इसे लोवी इंस्टीट्यूट जो ऑस्ट्रेलिया में स्थित है इसने जारी किया है और इसमें प्रथम स्थान पर अमेरिका है। बात करते हैं भारत की, तो भारत का जो स्थान है वह चौथा स्थान है एशिया पावर index 2021 में और इसमें टोटल 26 देशों की ranking जारी की गई थी एशिया पावर index 2021 में। अगला जो सूचकांक है पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022 जो है यह वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने इसे जारी किया है और इसमें पहले स्थान पर डेनमार्क को रखा गया है और भारत का जो स्थान है वह सबसे अंतिम अर्थात एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सीवें स्थान पर जो है भारत है पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022 में, जो सबसे खराब बेहद निराशाजनक प्रदर्शन रहा भारत का पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022 में। पहले स्थान पर डेनमार्क है और भारत जो है सबसे अंतिम पायदान एक सौ अस्सीवें स्थान पर है और इसे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने जारी किया है। विश्व प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2022 इसे प्रबंधन विकास संस्थान आईएमडी ने जारी किया है और इसमें प्रथम स्थान डेनमार्क को दिया है और भारत का जो स्थान है वह सैंतीसवां स्थान प्रदान किया है विश्व प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2022 में। अगला जो है स्टार्टअप इकोसिस्टम index 2021, इसे स्टार्टअप लिंक्स ने जारी किया है और इसमें प्रथम स्थान पर अमेरिका को रखा है और भारत की जो ranking इसने जारी की है वह बीसवें स्थान पर भारत को रखा गया है स्टार्टअप इकोसिस्टम index 2021 में। एनर्जी ट्रांजिशन index 2021 जो रिपोर्ट है यह वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने इसे जारी की है और इसमें प्रथम स्थान पर स्वीडन को रखा गया है और भारत के जो स्थान है इसमें सत्तासीवां स्थान दिया गया है एनर्जी ट्रांजिशन index 2021 में। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 को German watch, new climate institute और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क ने जारी किया है और इसमें जो है पहले, दूसरे और तीसरे स्थान पर कोई भी देश नहीं है। इसमें चौथे स्थान पर जो देश है वो आपका डेनमार्क है और भारत का जो स्थान प्रदान किया गया इसमें वह आठवां स्थान प्रदान किया गया है। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक में टोटल जो है सत्तावन देश थे और यूरोपीय संघ शामिल था। और जलवायु परिवर्तन सूचकांक जो है 2005 से जारी किया जा रहा है, 2005 से जारी किया जा रहा है और इसमें भारत का जो स्थान है वह आठवां स्थान है। ग्लोबल इनोवेशन index 2022 में स्विट्जरलैंड को प्रथम स्थान दिया गया है। भारत के जो स्थान दिया गया है वह चालीसवां स्थान प्रदान किया गया है। और इस रिपोर्ट को, इस ranking को विश्व बौद्धिक संपदा संगठन ने जारी किया है और इसमें टोटल 132 देशों की ranking जारी की गई है। ग्लोबल इनोवेशन index में भारत का स्थान चालीसवां है, पहले स्थान पर स्विट्जरलैंड है। सबसे इंपॉर्टेंट जो है ग्लोबल हंगर index 2022, यह जो रिपोर्ट है यह कंसर्न वर्ल्ड वाइड और वेल्ट हंगर हेल्प ने मिलकर जारी किया है। और इसमें जो प्रथम स्थान दिया गया वह बेलारूस को दिया गया है और भारत का जो स्थान है वह 107वां स्थान है, जो काफ़ी ख़राब है। तो इस प्रकार हम लोग जितने भी इंपॉर्टेंट index थे आपकी परीक्षा के लिए उन सभी को हम लोग इस वीडियो में कवर कर लिए हैं। आशा है आप सभी को बहुत कुछ जानने को मिला होगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो आप लाइक कर सकते हैं। वीडियो को पूरा देखने धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।